हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल ravipharmarack में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे montelukast sodium और fexofenadine hydrochloride टैबलेट्स के बारे में। दोस्तों, montelukast और fexofenadine का टैबलेट्स अलग-अलग भी आता है और ये कॉम्बिनेशन में भी आता है। तो आज हम इसके कॉम्बिनेशन फॉर्म के बारे में डिस्कस करेंगे और जानेंगे कि यह टैबलेट कहाँ यूज़ किया जाता है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि यह दवा होता क्या है, इसके कौन-कौन से ब्रांड आते हैं, यह काम कैसे करता है, इसके यूज, डोजेज और साइड इफेक्ट के बारे में। तो चलिए वीडियो को अब शुरू करते हैं और देखते हैं कि montelukast sodium और fexofenadine hydrochloride टैबलेट्स होता क्या है। तो दोस्तों, इसमें जो पहला साल्ट पाया जाता है montelukast sodium, यह एक तरह का एंटीकोलिनर्जिक एजेंट होता है। यह हमारे श्वास नली को चौड़ा करता है और हमें सांस लेने में मदद करता है। मतलब कि यह हमारे जो लंग्स के ब्रोंकाई होते हैं उसको डायलेट करती हैं। इस टैबलेट्स को मोस्टली ड्राई कफ में यूज़ किया जाता है। और इसमें जो दूसरा साल्ट पाया जाता है fexofenadine hydrochloride, यह एक प्रकार का एंटीहिस्टामाइन एजेंट है और यह मोस्टली एलर्जिक रिएक्शन को कंट्रोल करने में दिया जाता है। तो दोस्तों, अभी आपने इसके साल्ट के बारे में देखा कि ये होते क्या हैं। अब आइए इसके कॉम्बिनेशन के रूप में जो भी मार्केट में ब्रांड मौजूद है उसके बारे में देख लेते हैं कि आखिर किस किस brand name के साथ ये मार्केट में उपलब्ध हैं। ये दवा मार्केट में आपको Histafree M, Histakind M, Fextin M, Allegra M आदि के नाम से मिल जाता है। ये तो इसके ब्रांडेड दवाइयाँ हैं। इसके कुछ जेनेरिक प्रोडक्ट भी मार्केट में अवेलेबल है जो कि आप ले सकते हैं। ये आपको सस्ता और काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकता है। brand name को देखने के बाद अगर हम इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसमें जो montelukast sodium होता है वो 10 एम जी की मात्रा में पाया जाता है और जो इसमें fexofenadine hydrochloride होता है वो 120 एम जी की मात्रा में पाया जाता है। मतलब ये 10 एम जी और 120 एम जी के रेशियो में प्रेजेंट होता है। अब हम वीडियो में इसके यूजेस के बारे में देख लेते हैं। आखिर montelukast sodium और fexofenadine hydrochloride जो टैबलेट्स होता है उसका इस्तेमाल हम कहाँ-कहाँ कर सकते हैं। दोस्तों, इस टैबलेट्स का इस्तेमाल ज़्यादातर अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में किया जाता है। मतलब ये हमारे श्वास नली में होने वाले इन्फेक्शन में इसका उपयोग मोस्टली किया जाता है। ये आपका श्वास नली, गले में या नाक में होने वाले किसी भी इन्फेक्शन में ज़्यादातर इस्तेमाल किया जाता है। इस दवा का इस्तेमाल अस्थमा जैसे एलर्जिक अटैक में भी करते हैं। ये लंग्स और ब्रोंकाई को डायलेट करते हैं। इसमें होने वाले सूजन और इन्फ्लामेशन को यह रिड्यूस करते हैं। और अगर ऐसे केस में आपको सांस लेने में दिक्कत हो रही है तो वहाँ पर इस टैबलेट्स का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, जब हमारे साइनस में इन्फ्लामेशन और सूजन हो जाता है तो उसमें साइनोसाइटिस के कंडीशन में इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। ड्राई कफ का कंडीशन हो, थ्रोट इन्फेक्शन हो या टॉन्सिलाइटिस जैसे कंडीशन हो, उसमें इस दवा का इस्तेमाल अच्छा माना जाता है। अगर किसी व्यक्ति को बहुत ज़्यादा छींकें आ रही हैं और वो कंट्रोल नहीं हो रहा है तो उसमें आप इस टैबलेट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर किसी की आंखों में एलर्जी हो, जिसमें कि उसको खुजली आती हो, उसमें जलन और सूजन की शिकायत हो, उसकी आंखों से पानी गिरता हो, तो उसमें भी इस टैबलेट्स का इस्तेमाल करते हैं। Montelukast और fexofenadine टैबलेट्स का इस्तेमाल स्किन इन्फेक्शन जैसे कि रेडनेस हो, स्वेलिंग हो, अगर कोई कीड़े ने काट लिया हो तो ऐसे कंडीशन में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। अगर किसी व्यक्ति को स्किन डिजीज़ हो, जैसे कि हर्पिस हो गया, उसमें भी इस टैबलेट्स का इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों, ये अभी तक आपने जाना इसके मेन यूज़ के बारे में। इसके अलावा भी डॉक्टर्स इसका इस्तेमाल कॉमन कोल्ड जैसे कंडीशन में करते हैं। इसके यूज़ को जानने के बाद अब आइए हम वीडियो में देखते हैं montelukast और fexofenadine के डोजेस के बारे में, इसके खुराक के बारे में। दोस्तों, इस टैबलेट्स का इस्तेमाल दिन में एक बार किया जाता है। ये आप खाना खाने से पहले या बाद में ले सकते हैं। बेहतर होगा कि आप इसको खाना खाने के बाद लें, क्योंकि यह टैबलेट सेडेशन कॉज करता है, मतलब कि इसको लेने के बाद आपको झपकी जैसे, नींद जैसे लक्षण दिखाई देते हैं, इसलिए आप इसका इस्तेमाल रात को खाना खाने के बाद करें। इस टैबलेट्स के डोज ड्यूरेशन की बात करें, यानी कि अवधि की बात करें कि ये कितने दिनों तक चलेगा, तो डॉक्टर रोगी के कंडीशन के हिसाब से इसका इस्तेमाल करते हैं। नॉर्मली यह तीन से सात दिनों तक चलता है, लेकिन अगर किसी को गंभीर बीमारी हो, जैसे कि अस्थमा का अटैक हो या फिर साइनोसाइटिस की बीमारी हो, तो उसमें यह महीनों तक चल सकता है। इस दवा का इस्तेमाल छोटे बच्चे, ब्रेस्ट फीडिंग मदर या फिर प्रेग्नेंट लेडीज़ हो, सब में किया जाता है। यह बहुत ही सेफ दवा माना जाता है। दोस्तों, इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसके इस्तेमाल से आपको डायरिया जैसे कंडीशन दिखाई दे सकते हैं, हेडेक बना रह सकता है और इसमें इसके इस्तेमाल से व्यक्ति को थकावट, डिजीनेस जैसे लक्षण दिखाई दे सकते हैं। इस्तेमाल करने वाले व्यक्ति का हार्ट रेट बढ़ जाता है। इसको इस्तेमाल करने से फ्लू लाइक कंडीशन भी दिखाई दे सकते हैं। इसके इस्तेमाल से व्यक्ति को पसीना आता है और हमेशा शरीर में थकावट जैसा महसूस होता है। तो दोस्तों, ये था आज का हमारा वीडियो montelukast sodium और fexofenadine hydrochloride टैबलेट्स के बारे में कि आखिर ये टैबलेट्स होता क्या है, इसका इस्तेमाल कब किया जाता है, इसके डोजेज और साइड इफेक्ट के बारे में। जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।